Commode में डालिए सिर्फ़ दो मास्क, अब हार्पिक का हुआ झंझट खत्म। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ पाँच ऐसे यूजफुल tips and tricks जिससे आपके बहुत सारे काम होने वाले हैं आसान और बहुत सारे पैसे की होने वाली है बचत। तो वो क्या tips and tricks, उसके लिए वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, हमारा पहला आइडिया इस तरह के बोरे को लेके है। इस तरह के बोरे में हम लोग कोई भी चीज़ खरीद के लेके आते हैं ना, या, या फिर कोई भी थैले में, तो अगर हम लोग रखते हैं और एक्स्ट्रा हो जाता है ना तो उसको बांध के रखते हैं। तो देखिए, उसके लिए हमें लेना है कोई भी नारा ले लीजिए, रस्सी ले लीजिए, या फिर कोई रेशम का धागा भी है वो भी ले सकते हैं। और इसको बराबर कर लीजिए, इस तरह से पूरा बराबर कर लीजिए। बराबर करने के बाद ना इस तरह से इसको बांधना है। देखिए, इसमें इस तरह से फंसाएंगे और इसमें से एक इसमें फंसाएंगे, ठीक है। और इधर से इसको टान देंगे। देखिए पूरा टाइट से टान दिए, ठीक है। और उसके बाद दूसरा इसमें घुसाएंगे और दूसरा घुसाने के बाद ना ये वाला दो पहले वाला था उसको इस तरह से घुसाएंगे, ठीक है। ये बिल्कुल टाइट हो गया। और जब हमें खोलना है ना तो सिंपली ऐसे खींचेंगे ना तो आसानी से खुल जाएगा। तो है ना कमाल का आइडिया। देखिए हमारा ये आइडिया इस तरह के एक्सटेंशन बोर्ड को है, लेके है। होता ही है ना कि हम लोग घर में इस तरह का यूज करते हैं और कभी यूज नहीं रहता है ना तो इसको हम लोग इसी तरह से रख देते हैं, तो इसका बहुत लंबा सा तार रहता है तो ऐसे ही बिखरा पड़ा रहता है। तो उसके लिए एक छोटा सा आइडिया लेके आई हूँ। उसके लिए क्या करना है ना, देखिए इस तरह से आपको पकड़ना है बोर्ड को और उसके बाद इस तरह से राउंड राउंड लपेटते जाना है। देखिए इस तरह से लपेटते जाना है। अब देखिए क्या करना है, इसको इस तरह से सिक्योर कर देना है। तो बहुत आसानी से ये सिक्योर हो जाता है। कहीं भी आप रखेंगे तो ये तार आपका बिखरा नहीं रहेगा और बहुत आसानी से रहेगा, अच्छे से रहेगा। तो है ना कमाल का आइडिया। देखिए हमारा ये आइडिया इस तरह के बैंडेज को लेके है। कहीं हाथ वाथ कट जाता है ना तो हम लोग इस तरह का बैंडेज लगाते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं ना, इसको सिंपली इसको इस तरह से निकालते हैं और जहाँ भी कटा रहता है इस तरह से लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से राउंड में लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से हम लोग लगा लेते हैं। तो होता ही है ना कि पानी वानी छूते हैं ना तो वो निकल जाता है आसानी से, इस तरह से निकल जाता है। देखिए इस तरह से निकल जाता है।
देखिए उसके लिए
छोटा सा आइडिया लेके आई हूँ। इसके लिए बैंडेज को ना सबसे पहले लगाने से पहले ना इसको दो कट मारना है। देखिए यहाँ से पहले कट करना है, देखिए इतना कट कर लेना है और दूसरे साइड से भी इतना ही कट कर लेना है। इसको भी बीच बीच में ही कट करना है। देखिए इस तरह से कट कर लेना है। तो देखिए लगाने के लिए जहाँ भी आपका कट होगा ना वहाँ पे इसको बैंडेज को ले लीजिए और पहले से थोड़ा सा काट दीजिए इस तरह से और, और उसके बाद इस तरह से देखिए। अब अकेले हाथ से थोड़ा सा दिक्कत होता है, कोई दूसरा कर देता है तो आसानी से हो जाता है। तिरछा से इस तरह से वो कर दीजिए और फिर दू, दूसरे साइड से भी इसको निकालिए और इसको ये करिए, फिर तिरछा इसको इस तरह से सटाइए।
और दूसरे साइड से इस तरह से सटा दीजिए। तो ये बहुत आसानी से सट जाता है और आपका बिल्कुल भी ये निकलता नहीं है। तो है ना कमाल का आइडिया। देखिए हमारा ये आइडिया घी को लेके है। घी हम लोग मार्केट से खरीद के लाते हैं और मार्केट में ना आजकल डुप्लीकेट घी भी बहुत ज़्यादा मिलने लगा है। तो हम लोग कैसे पता करेंगे कि घी जो हम खा रहे हैं वो ओरिजिनल है या फिर डुप्लीकेट है? तो उसके लिए क्या करना है ना, एक कांच का ग्लास लेना है और सिंपली क्या करना है, जो भी आप मार्केट से घी खरीद के लाते हैं उसको लेना है और थोड़ा सा पानी में इस तरह से चुआ देना है। तो देखिए ये चूने के बाद ये पूरा ऊपर तैरने लगा, तो इसका मतलब ये घी सही है। अगर घी पानी में घुल गया तो समझ लीजिए कि घी आपका डुप्लीकेट है। तो है ना कमाल का आइडिया। देखिए इस आइडिया के लिए हमें लेना है साबुन। साबुन कोई भी ले सकते हैं, नहाने वाला या फिर कपड़ा धोने वाला भी। और लेना है पीलर, और पीलर से ना साबुन को इस तरह से पील कर लेना है। देखिए इस तरह से पील कर लेना है। तो देखिए हमने इसको पील कर लिया है और अब हमें लेना है इस तरह का जो मास्क आते हैं ना वो लेना है। और लेने के बाद ना इसको एक साइड से सिर्फ इसका जो ये है मास्क का हैंडल वो काटना है और दूसरे साइड से ये पूरा काटना है इतना। तो देखिए मैं दूसरे साइड से पहले काट देती हूँ। देखिए हमने इसको कट कर दिया है और देख सकते हैं इसको अब हम बीच से खोल देंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से इसको खोलेंगे तो ये पॉकेट जैसा बन गया। और जो ये हमने साबुन पील किया था ना इसमें इसको ऐड कर देंगे, डाल देंगे। देखिए इसको डालने के बाद हम क्या करेंगे ना, टूथपेस्ट लेंगे। अगर आपके पास टूथपेस्ट जो व्हाइट वाला कोलगेट आता है ना वो है तो ज़्यादा बेटर है, हमारे पास नहीं था तो ये रेड वाला मैं दिखा रही हूँ। तो इसमें थोड़ा सा कोलगेट डाल देंगे। उसके बाद हम ये रबर बैंड लेंगे और उसके बाद इसको इस तरह से सिक्योर कर देंगे। देखिए इस तरह से। तो चलिए अब इसका बताते हैं कि कहाँ इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए इस पोटली को लाके बाथरूम के जो फ्लैश टैंक होते हैं ना उसमें ऐड डाल देना है। और डालने के बाद क्या करना है, इसके ढक्कन को बंद कर देना है। बंद करने के बाद क्या होगा, अब जब हम लोग जब भी फ्लैश करेंगे ना तो ये फ्लैश के साथ जो हमने पोटली डाला है इसमें साबुन और उसका मिश्रण जो है पेस्ट का वो आएगा और आपके बाथरूम क्लीन हो जाएगा और खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। देखिए आप इसमें एक बार डाल देते हैं ना तो ये पाँच छः दिन तक आराम से चलेगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर दीजिएगा। अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि इन पाँचों टिप्स में से कौन से टिप्स अच्छे लगे। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।